अजी तो वीडियो शुरू करते हैं जी के जिन देओ चलो करीद देते हैं दोस्तों मेरे को पता है यह 10,000 से 20,000 की बिची में इतने सारे फोन्स पढ़े हैं कोई OPPO का कोई Vivo का कोई Xiaomi का कोई Realme का कोई किसी का कोई किसी का कोई यहाँ पे Samsung का बड़ आज मैं आप सबको बताने वाला हूँ कौन से phones आपको लेने हैं मेरे फेवरेट फोन कौन से है, मेरी फेवरेट पिक्स कौन सी है यहाँ पर स्मार्टपोन में से 10,000 से 20,000 तक मैं आपको नहीं बताने वाला हूँ ये वाला phone इसलिए ये वाला ऐसे ऐसे करके नहीं मतलब कि मैं Samsung के लिए अलग बता दू Apple के लिए अलग बता दू Xiaomi वालों के लिए अलग बता दू ऐसा नहीं है इससे पहले कि मैं अपनी फेवरेट पिक्स बता हूँ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो भी मैं फोन बता रहा हूँ नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक पर जाएगा अगर आपको परचेस करना है वहाँ से आप डिरेक्ट परचेस कीजिए चैनल को थोड़ी से एलप मिल जो मैं फोन यूज कर रहा हूँ वो है यार मोटो जी फाइप प्लस है पिछले साल लियाना मैंने बहुत जाला हैपी हूँ यार इस फोन से अभी भी है और चेंज नहीं गया मैंने इसका रीजन है क्योंकि फोन कमाल का चल रहा है बट रेकमेंड नहीं करूंगा आप इसको आखे बंद करके 9000 में Realme 1 को पर्चेस कर सकते हैं 9000 का वेरिंट है जिसमें आपको मिल जाता है Helio P60 का प्रसेसर और इसमें 18-90 डिस्प्ले फुल एच्डी प्लस के साथ आती है कमाल की यार डिस्प्ले फुल एच्डी दे दिया मज़े या गया मतलब सोचा नहीं था पहले यह नहीं सोचा था कि Realme जैसा ब्रेंड एक नया ब्रेंड आके आपको P60 प्रसेसर देगा जो कि एक कमाल का प्रसेसर है स्नैप्रकन 660 को यहां पर कंपीट करता है और इस प्राइस प्राइस पॉइंट बैगा 9000 में उसके बाद यहन्नों ने दिया यहां पर हमारे फुल ए यहां पर मेरे को बहुत बढ़िया लगा उसके बाद करूं अगर मैं बात बैटरी के तो 3000 मेंच की तकरीबन कुछ बैटरी है जो की बहुत यह ची चल जाती है एक पूरा दिन निकाल लेते मेरे डैड यूस करने में बहुत ज़ादा है तो मैं इसे आपको सेजिस कर सकता अगर 11000 तक मैं ले सकता हूँ तो आप इसका चार्ज भी वह ले सकते हो जिसमें चार्ज भी 64GB की स्टोरिज देखने मिल जाएगी और साथ में वही सब कुछ मिल जागा जो पहले था और कैमरा मैं बतातू इसमें सिंगल कैमरा है बट कैमरा बहुत अच्छा है ऐसा नहीं क अगर आप गेमिंग करना चाहते है और यहां पर आपको रियल मी से थोड़े से और बड़ी है कैमरा मिल जाएगा आपको टॉप आप करने की जोड़ नहीं बड़ेगी तो बहुत बढ़िया बात है बात है इसकी 5000 mAh की बैटरी है जो कि बहुत बढ़िया बैटरी है अगर बहुत बढ़िया बात है इसके एक और वर्जन की बात करूँगा वो है इसके वर्जन 13,000 में अगर आप फोन देख रहे हैं तो इसी फोन का अगर आप 13,000 में बढ़ जाएगी तो इस बेस पे उसके बात करूँगा 15,000 में आपको फ्कून कौन सा लेना है 15,000 में मिर पास दो पेक्स है पहली यहाँ पर आपको अगेन एसुस एनफोन मैक्स प्रो का 6GB वाला वर्जन मिल जाएगा आप मैं 6GB वाला वर्जन क्यों कह रहा हूँ एक तो रैम बढ़ गई 2GB और यह रैम के कारण और जादा स्मूध हो गया है मैंने देखा इसकी जो एप की स्विचिंग है बहुत जाला फास हो गई है मेरे को बाग की सब कुछ सेम है तो यह फोन धमाल है उसके बाद अगर माँ बात करूं डूसरा जो मेरे पास मॉडल है वो है रेड्मी नोट 5 प्रो रेड्मी नोट 5 प्रो मैं तभी यहां पर सजेस्ट कर रहा हूँ अगर आपको यार कैमरा लो लाइट में बहुत जाला यूस करत और थोड़े से अपडेट से आपे स्लो हो जाएंगे तो यह कुछ आपको दिखने मुल जाएंगे रेड्मी नोट 5 प्रो में अब आगे चालते हैं थोड़े सा बजट आपको बढ़ा देते हैं 17,000 तक 17,000 में अगर आपको फोन लेना है तो यार मैं कहूंगा अगर आपको आप Xiaomi का Mi A2 लोगे एक ही कारण के लिए वो होगा इसके कैमराज, कैमराज जबरदस हैं मतलब अमेजिंग रिजल्ट देंगे आपको अगर आप 20,000 के अंडर कोई भी फोन उठालो Mi A2 जैसा कैमरा आपको दिखने को नहीं मिलेगा और उस फोन में Android 1 की एक जोगी मैं यह अपर रेक्मेंट करूँगा वो है Honor Play, Honor Play में क्यों रेक्मेंट कर रहा हूँ क्योंकि यार यह जो फोन है यह 20,000 में जुरूर आजा है पर इसका प्राइस ज़्यादा होना चेता पर कम आया है इसने सारी इंडस्ट्री को शॉक कर दिया यह आरा है flagship grade processor के साथ Kirin 970 जो की इनका अपना processor है यह flagship processor आपको भी पता है Snapdragon 835 से ज़्यादा बढ़िया और थोड़ा सा Snapdragon 845 के आसपास है तो यह Honor अपने flagship phones में डालता है processor इवन कि आपको हुआ गे कि P20 Pro में यही processor दिखने को मिल जाता है Honor 10 में दिखने को मिल जाता है तो top notch performance दिखने को मिलेगी बस एक downgrade है यहाँ पर camera जतने अच्छे नहीं है back camera, selfie camera फिल भी ठीग है back camera hidden में से कभी कबाँ अच्छे आजाती है कभी कबाँ अच्छे नहीं आती photo बढ़ अगर आपको यहाँ पर फोटोस अच्छी है तो Mi A2 ले सकते हो वरना performance के लिए यह phone बहुत ही बढ़िया है इवन की यहाँ यहाँ पर लगा था कि शायद battery कम रह जागी पर battery performance भी उस phone की काफी बढ़े है तो यहाँ अगर आप camera से इतने जादा tension नहीं लेते हो तो perfectly our honor पे आपके लिए है तो गाइस यह थी मेरी सारी की सारी picks जो कि मैं आपको गर सकता था recommend 10,000 से लेके 20,000 तक I think आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो यहाँ वीडियो को like जरू कीजेगा share जरू कीजेगा और subscribe करनो अगर आप first time देख रहे हो मेरी वीडियो को और मिलता रह अगली अपिसोड में आप भी मिलते रहना उमीद कर रहा हूँ आप जरूर में कोईली वीडियो में विलोगे तब तक अपना हम चानल वालकरे के ख्याल keep smiling and always take care guys